हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का vivek Mishra take media semester. हम लोग जिस शेयर के ऊपर अपडेट लेने वाले हैं फेडरल बैंक लिमिटेड है। क्वार्टर फोर के रिजल्ट आ गए हैं तो उसको हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। फाइनेंशियल कंडीशन को समझने के साथ ही इसके चार्ट के ऊपर बात करेंगे। आज के दिन काफ़ी गिरावट देखने को मिली है, आठ परसेंट इसमें डाउनफॉल रहा है। तो क्या मौका मिल सकता है बाई करने के लिए किस जोन में, वो भी बात करेंगे। कंपैरिजन भी करेंगे इसको क्वार्टर थ्री से कि कितना इंप्रूव हुआ है क्वार्टर फोर में या इंप्रूव हुआ ही नहीं है। सारी चीज़ों पे बात होगी। मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें, जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस नहीं होंगे। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं NEWS और डिविडेंड अनाउंसमेंट के लिए, क्वार्टरली अर्निंग रिजल्ट्स के लिए। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। देखिए दोस्तों, ये पूरा हफ्ता फुल पैक होने वाला है क्वार्टरली रिजल्ट के साथ। ऑलरेडी नंबर आने शुरू हो चुके हैं। देखिए मैं यहाँ पे आपको बहुत सी वीडियो मिल जाएगी जो सभी क्वार्टरली रिजल्ट पे ही बेस्ड है। तो अभी इसको भी हम समझते हैं। मैंने एक लाइव स्ट्रीम भी किया था जिसके अंदर मैंने तीन चार कंपनियों को एक साथ कवर किया था, तो वो भी आपको मिल जाएगा। आज ही मैंने ट्राई किया बट कुछ ग्लिच हो रहे थे जिसकी वजह से मुझे कैंसिल करना पड़ा। चलिए अभी हम लोग फटाफट फेडरल बैंक को समझते हैं। वन ट्वेंटी सेवन रुपीज़ सेवेंटी फाइव पैसे के अराउंड trade कर रहा है। बेहतरीन इसमें गिरावट देखने को मिल रही है आज हम लोगों को। ग्यारह रुपये से ज़्यादा ये गिरा है शेयर। और इसकी कंडीशन के ऊपर बात करें दोस्तों तो हम लोगों को एक साल में चौंतीस परसेंट का रिटर्न और छः महीने में नंबर नेगेटिव में ही दिखेंगे। मतलब कुछ इतनी बड़ी ग्रोथ नहीं है, पर ऑल टाइम पे देखेंगे आप तो थ्री थाउजेंड परसेंट का रिटर्न इस शेयर ने प्रोवाइड किया है। तो इस मामले में बहुत आगे है। अगर बाकी चीज़ों को ध्यान दें तो बड़ी सी मार्केट कैपिटल है, नाइन्टी वन रुपीज़ सिक्सटी पैसे की इसकी बुक वैल्यू है, फेस वैल्यू टू है। इसका ऑल टाइम हाई की बात करें तो one forty two, one forty three rupees के अराउंड था। उसके बाद स्प्लिट हुआ क्योंकि अब इसकी फेस वैल्यू टू है, मतलब स्प्लिट हुआ होगा तभी ऐसा है। बारह महीने की कंडीशन पे बात करें दोस्तों तो सिक्सटी वन परसेंट इसका प्रॉफिट ग्रोथ इंक्रीज हुआ है। सेल में भी नंबर इसके इजाफा हुआ है। रिटर्न ऑन इक्विटी भी इसका सिक्सटीन परसेंट के अराउंड देखने को मिलता है, जो कि एक अच्छा नंबर मिल जाएगा हम लोगों को। और अगर इसके हम लोग हाई और लो प्राइस की बात करें दोस्तों तो एट्टी टू रुपीज़ का लो देखने को मिलता है। तो इस टाइम पे हम लोग को दिखेगा कि अपने जो फिफ्टी टू वीक हाई है उसके अराउंड ज़्यादा दिखेगा। क्वार्टरली रिजल्ट में बात करें तो क्वार्टर थ्री से इसमें क्वार्टर फोर में थोड़ा ट्वेल्व पॉइंट सिक्स परसेंट नंबर बेटर है। इसी को हम लोग समझते हैं, पूरा बेहतरीन से कवर करेंगे। तो हम लोग मार्च का डाटा देखते हैं जिसमें क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया है और ये पिछला क्वार्टर हो गया जिसमें क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है और लास्ट ईयर का मार्च का रिजल्ट भी हम लोग देखेंगे। तो ये क्वार्टर फोर का हो गया। सबसे पहले फाइनेंसिंग प्रॉफिट की बात कर लेते हैं। तो लास्ट ईयर 294 करोड़ का इसका फाइनेंसिंग प्रॉफिट था, जो कि इस टाइम पे 500 करोड़ पहुंच गया है, तो काफ़ी बड़ी जंप है। और पिछले क्वार्टर में देखा जाए तो 569 था, तो पिछले क्वार्टर से थोड़ा नंबर ज़्यादा बड़ा देखने को मिलता है। पर सेल में अगर रेवेन्यू की बात करें तो यहाँ पे नंबर इंक्रीज हुए हैं।
और इसी प्रकार से अगर हम लोग चीज़ों को नेट प्रॉफिट मतलब लास्ट में आके देखें कि कैसी परफॉर्मेंस है, तो लास्ट ईयर से भी नंबर इसके काफ़ी इंक्रीज दिखेंगे, पिछले क्वार्टर से भी नंबर बहुत बेहतरीन है। तो मिला जुला के दोस्तों जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट है वो तो अच्छा आया है, और जो आज की गिरावट है कोई उसका इतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं है, बस सेल हुआ है शेयर में, जो कि हम लोगों को देखने को मिलेगा कि आज के दिन काफ़ी बड़े वॉल्यूम पे इसमें शेयर में सेल रहा, जिसकी वजह से शेयर फिसला है। वरना रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट इसके शानदार हैं, रिजल्ट में कोई कमी नहीं दिखती है। देखिए लास्ट एक बार मैं वापस से बता दूं क्योंकि इसमें लोग कंफ्यूज रहेंगे। देखिए लास्ट ईयर 600 करोड़ के अराउंड नेट प्रॉफिट था, इस बार जो प्रॉफिट हुआ है वो nine six nine hundred sixty four crore का है, जो कि लास्ट ईयर और अगर हम लोग पिछले क्वार्टर का देखें 856 करोड़ का था, तो दोनों से ही बहुत बड़े नंबर हैं और बेहतरीन नंबर हैं। तो इससे एक आइडिया लगता है कि रिजल्ट में तो बहुत ग्रोथ है। और क्योंकि अब एफ आई ट्वेंटी थ्री भी कंप्लीट हो गया है, तो यहाँ पे देखिए 3210 करोड़ का नेट प्रॉफिट किया है, जो कि लास्ट ईयर से काफ़ी अच्छा है। मतलब इन दोनों को तो हटा ही दें क्योंकि ये दोनों कोविड के टाइम के थे, तब भी अगर हम लोग पुराने नंबर से देखें तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अब कंपनी इतना ज़्यादा प्रॉफिट कर रही है कि डबल है। हम लोग देखिए कोविड से पहले के नंबर देखेंगे तो डबल से ज़्यादा का प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो इस हिसाब से काफ़ी बेहतरीन हुई है कंपनी बैंक एक तरीके से। और इसका compound profit growth, compound sale growth, C A G R, return on equity, हर चीज़ का ट्रैक बहुत बेहतरीन देखने को मिलेगा। तो इससे एक आइडिया लग जाता है दोस्तों कि कितनी महत्वपूर्ण और कितनी मजबूत कंपनी है। और ये company totally board of director द्वारा मैनेज की जाती है, इसीलिए प्रमोटर्स की होल्डिंग नहीं है। डोमेस्टिक में सबसे बड़ी होल्डिंग जो इस टाइम पे देखने को मिलेगी, देख, देखिए इसमें बहुत सारे पेज ख़त्म ही नहीं होता है, मतलब बहुत सारे लोगों की इसमें निवेश है। और अगर किसी का बड़ा परसेंटेज पे देखा जाए तो इसमें 4.59% हमको देखने को मिलता है H D F C mutual fund का। और भी होंगे इसमें जो मेंशन है, पर बहुत कम कम मायने पे देखने को मिलेगा, बट हाँ इस प्रकार से है। अगर फॉरेन की इन्वेस्टमेंट में देखा जाए तो फॉरेन में भी इसमें थोड़े थोड़े परसेंटेज में दिखेगा, तो काफ़ी फॉरेन के भी इसमें निवेश हैं। फिर उसके बाद देखिए इसमें बाकी चीज़ों का भी देखने को मिलेगा, जैसे राकेश झुनझुनवाला का भी इसमें निवेश है, और उसके बाद जीरोधा का भी इसमें निवेश है। जीरोधा जो हम लोग यूज़ करते हैं ब्रोकिंग ट्रेडिंग के लिए, उसका भी इसमें निवेश है। तो इससे एक आइडिया लगता है कि काफ़ी मिला जुला के बेटर इन्वेस्टमेंट इस शेयर में है। अब इसके चार्ट पे बात करें तो लास्ट टाइम जब मैंने आपको अपडेट किया था तो एक सौ आठ रुपये के सपोर्ट के साथ 112 से 119 रुपये के बीच में खरीदारी की कॉल थी।
एक सौ उनतालीस का टारगेट था, टारगेट हिट हुआ। इस टाइम पे शेयर हमको फिसला हुआ दिखाई देता है। तो अब नए जोन जो है मैं वो मेंशन कर देता हूँ जिससे आप खरीदारी के लिए देख सकते हैं, और मैं उसी के साथ सपोर्ट भी मेंशन कर देता हूँ। तो एक सौ बाईस रुपये के अराउंड सपोर्ट है, उसी के अराउंड आप स्टॉप लॉस लगा के एक सौ सत्ताईस से एक सौ बत्तीस रुपये के बीच में खरीदारी कर सकते हैं। 139 फर्स्ट टारगेट, उसके बाद 149, फिर 168 तक के टारगेट इसमें आप देख सकते हैं। और इसी प्रकार से क्योंकि रिजल्ट बेटर है तो ये कंपनी जाहिर सी बात है बैंक जो है वापस से परफॉर्मेंस इसका अच्छा होगा। आज के दिन सेल होने से कुछ इसमें खराबी नहीं दिखती है और ये जाहिर सी बात है अच्छा ग्रो करेगा। तो यही अपडेट हो जाएगा फेडरल बैंक पे। Thanks for watching video, मिलते हैं आपको नेक्स्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में।